पुलिस को मिले अधिकार जैसे 176 इसके सर कई 2 रुपियों की भी खबरे आ रही है थाने लेबल से पुलिस वो आमजंता से भी और नहीं मिलना नमस्कार सोतन प्रभध में आपका स्वागत है आज हमारे साथ बाधचीत के लिए लखनु के कमिस्नर स्रीमान डी के ठाकर जी है और डी के ठाकर जी हमारी सब्रभध जयूम्हाद है और दन्यवाद है सर, लाउड स्पीकर का मुद्दा पूरे देश में काफी तेजी से चला, और हाली में हमने देखा कि लखनों के कई धार्मिक अस्थलों से लाउड स्पीकर हटाए गए हैं, अभी सर, हाली में रमजान का पाक महिना भी भीता, सबकुछ सर, इत्ती सांती से कैसे संभो हुगा? देखे इसके पीछे मानी मुक्हमंतरी और शासन-प्रासन के निर्देश हैं, उसने काफी सायोग किया है। मानि मुख्यमंत्र के स्पच्छ निर्देश था कि जो लॉड़ स्पीकर धार्मिक स्थलों पर या अनिस्थलों पर बिना परमिसंग लगाएंगे उनको अठा दिया जाए और जो परमिसंग से भी लगे हुए हैं उनमें इस उनिशित किया जाए कि उनकी आवाज वो धार्मि से उनके माध्यम से ही कराया जाए ही हम लोग उनकिया नक्यों लखनों में पूरी प्रदेश में सक्या गया है इसके साथ नवीन जो निर्देश मानि में कुंत्रिन दिया है वो यह है कि यदि ऐसे धार्मिक स्थनों से लॉड़ स्पे कर उतरवाय जा रहे हैं वो उपलब् कि कमिशनर पड़ाली लागू होना बड़ी बात नहीं है इसका सफल होना बड़ी बात है और जो आज देखा जाय तो कमिशनर पड़ाली लखनों में काफी सफल रही लेकिन सर पुलिस को मिले अधिकार जैसे 1716 इसके सर कई दुरुपियों की भी खबरे आ रही है थाने ले से कहले इसका तस्यात लयकर विपोर्ट बेजे जाती थी जो जब कमिशनर शिस्टम नहीं था इसकी रिपोर्ट एइसद्धेंग पास जाती ति अब एक रिपोर्ट प्रश्चत यह आवसक्त निया घया रहा है ऐसे जो इसका नहीं आघत आती है तो कि आई ठाने शो को इस कारियों के मंटेंग कर रहे हैं, विशिजमें बैठके हमारे अधिकारियों ट्रेनिंग देते रहते हैं, और से डिसकस भी करते रहते हैं, अपर से सर यह लखनौ राजधानी, यहां पर कई लोगों का आना जाना होता है, इसमें सर जो आतंगबादी गदविधी हैं, जैसे आ अनलाइन ट्रेनिंग कर रहे हैं, इस सर निपटने की कैसे आपकी क्या योजना हैं? सब आनलाइन हो रहा है, आनलाइन टेनिंग हो रही है, आनलाइन आपको उसमें रिक्रूट किया जारोंने सारी बाते हो रही है, इसके लिए हमारे हैं स्पेशलाइज एजनसी हैं काम कर रहे हैं, हम उतनी गहराइस काम नहीं कर पाते हैं, हमारे स्पेशलाइज एजनसी हैं चाहे ATS है, चाहे IB है, यह सम मिलके काम कर रही है, हाँ, उनके जो भी operation कारे होते हैं, इसमें हम लोग सही हो देते हैं, जो उनका हमने surveillance करना होता है, ट्रेल करना पड़ता है, फॉलो करना पड़ता है, मुगद में लिखे जाते हैं, उनके पैर भी करना पड़ता है, वो हम लोग समलों काम कर रहे हैं, तो इसमें सारी जिंसी मिलके काम करती हैं, और मिलकर करके हम इसमें सफ़लो पाएं, आपने देखा होगा पिछले अठारा मेने उसे पहले भी लखनों में इसमें गटना नहीं हुई है, लास्ट जो यहां पकड़ा गया था, काकुरी एरिया हम पकड़ा गया था, एटीस ने हम लोग मिलके ऑपरेशन गया था, और हम विश्वास रखते हैं, आगे भी यसे हम लोग मिलके काम करते रहेंगे, तो लखनों सेफ एंड सेक्योर रहेगा, लखनों में हम लोग की कारिपटाली में चेंज आ रहा है, हम लोग सारी गतिविदियां ओनलाइन कर रहे हैं, हमाले बैंक के हम लोग 15-20 साल पले महिने में चार और पांस वर बैंक से ले जाते थे, cash withdraw करने के लिए, cash deposit करने के लिए, या कुछ और कारियों के लिए, अब किस कोई बैंक का एक्सचेंज होता है, या आपके फोन का है कर लिया जाता है, या आपके फोन पर मैलसिस कॉल आते हैं, आपके ATM कुछ ले जाते हैं, OTP पुछ लिया जाते हैं, पिन पुछ लिया जाते हैं, इसके माधियम से जो होने वाले फ्रॉड हैं आगे बढ़ते रहेंगे, इसके एक मदुंदाने को पहले कौल आया कई ओकरांऑ लेकिम Let me अपने मेंग में टांसफर करा लिए हम लों टीम अच्छा काम काया साइबर सेल ने थाने के हम लों पचास लाक रुपे वावस करा है तो काने का लब बलब भाव भी है कि साइबर काम तो बढ़ेंगे हम क्या कर सकते हैं नमबर बन की जनता जागरुक हो अवेर हो और जनता की जागरुकता अवेरेने इसके बाद अपरात काफी कम होगे और जहां उसके बाद भी जो छोटे मूटे अपरात होते रहेंगे उसमें हम लोग अपने जो पुलिस परसनेल उनको ट्रीन करेंगे सबसे बड़ी समस्य आती है कि थाने लेबल पर इनका F.I.R. दरजोन में काफी मुस्किले आती है कई मामले हमारे भी संग्यान में आये हैं जो साइबर क्राइम के पीडित होते हैं साइबर क्राइम पर इसके साइबर के संग्यान में लिए जाता है मैं आपकी बात मानता हूँ ऌसमपनूন हूं कहीं कभा एक दो बार बात आती है कि घणी मुका ने इंडिकने मिलम होता है लेकिन हम लोग इंशोर कर रहे हैं कि थाने मुगद में लिख जाए और साइबर सेल साथ मिल करके उसका प्रॉफर इंविस्टिकेशन हो जाए सर लखनों में ट्रैफिक ब्योस्था काफी बहतर हुई है यह मैं नहीं लखनों की जनता कह रही है इसको सर और बहतर कैसे किया जाए इसके अलाबा इंजरी पर हम लोग काम कर रहे है बहुत सार अभी हम लोगों ने चार बाग को अतिकरमन मुक्त करने को सिसक करने जिक ट्राफिक करने को से ट्राफिक कर संब और समोथ हो दो एक लाश्ट सवाल, मैंने यहां आने के पहले सर आपके बारे में थोड़ी सी रिसर्च की थी, जिसमें हमने आपके पुलिस कर्मी से ही आपके बारे में कई जानकारी ली थी, एक चीज सर कॉमन थी, हर एक छोटा सिपाही से लेके एक इंस्पेक्टर रहेंक अधिकारी, एक कहता था कि आप सर, एक चाहे वो थाने का सिपाही हो, चाहे इंस्पेक्टर हो, सबसे बहुत ही कायदे से मिलते हैं, यही सेम चीज सर क्या थाने के जो इनस्पेक्टर है या पुलिस वो आम जंता से भी उनको मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? बहुत बहुत धन्यबाद सर अपना कीमती समय देने के लिए यह हमारे साथ लखनोग के कमिशनर स्रीमान डीके ठाकुर जी थे नमस्कार धन्यबाद कैमराबन रोसनी के साथ वेपिन सोकला सोतन प्रभात लखनोग